नमस्कार जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के दिन भर की मुख्य बड़ी खबरों को। बिना हेलमेट पेट्रोल मांगा तो जाना पड़ेगा थाने। बढ़ते सड़क हादसों पर रांची पुलिस सख्त। सड़क दुर्घटनाओं पर अंकुश लगाने के लिए रांची पुलिस पेट्रोल पंप संचालकों पर अभियान को लेकर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। Police no helmet no petrol अभियान को सख्ती से लागू कराएगी। रांची पुलिस ने सभी पेट्रोल पंप संचालकों को इस अभियान को सख्ती से पालन कराने का निर्देश दिया है। पुलिस प्रशासन की ओर से कहा गया है कि बिना हेलमेट पेट्रोल पंप पर जबरन कोई चालक पेट्रोल मांगता है तो संबंधित थाना को गाड़ी का नंबर भेजे। इसे लेकर पूर्व में जिला प्रशासन और ट्रैफिक पुलिस के साथ पेट्रोल पंप संचालकों की बैठक हुई थी। बैठक में संचालकों से कहा गया है कि वे हर हाल में इस अभियान का पालन कराएं ताकि हादसों की संख्या में कमी आए। संचालकों से कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति बिना हेलमेट पेट्रोल भरवाने के लिए पंप पर पहुंचता है तो उन्हें किसी भी हाल में पेट्रोल नहीं दे। अगर कोई जबरदस्ती करता है तो संबंधित इलाके के थाने में ऐसे वाहन चालकों की सूचना दे ताकि संबंधित थाना प्रभारी उस पर कार्रवाई कर सके। ट्रैफिक पुलिस ने सभी पेट्रोल पंप संचालकों को पोस्टर उपलब्ध कराया है जिसमें नो हेलमेट नो पेट्रोल लिखा हुआ है। संचालकों को निर्देश दिया गया है कि वे अपने पंप पर ऐसे स्थान पर जो है पंपलेट लगाएं जिस पर वाहन चालकों की नजर पड़े। ट्रैफिक पुलिस के निर्देश पर कई जो है संचालकों ने अभियान का पंपलेट भी लगा दिया है। हेमंत सरकार 29 दिसंबर को पूरा करेगी चार साल, भव्य समारोह की तैयारी तेज। हेमंत सरकार अपने कार्यकाल के चार वर्ष 29 दिसंबर को पूरा कर रही है। इस मौके पर राजधानी रांची के मोरहाबादी मैदान में राज्य स्तरीय कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। कार्यक्रम को भव्य बनाने के लिए राज्य सरकार के आला अधिकारी जुट गए हैं। मुख्य सचिव एल खियांगते के निर्देश पर कार्यक्रम की सफलता के लिए भू राजस्व सचिव अमिताभ कौशल, महिला बाल विकास विभाग के सचिव कृपानंद झा और पीआरडी के निदेशक राजीव लोचन बख्शी को अतिरिक्त जिम्मेदारी दी गई है। रांची के मोरहाबादी मैदान में आयोजित होने वाले कार्यक्रम के दौरान आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तीसरे चरण का जहां समापन होगा, वहीं अबुआ आवास योजना के लिए प्राप्त आवेदन के तहत आवास स्वीकृत किया जाएगा। अपने कार्यकाल के चार वर्ष पूरा करने के उपलक्ष्य में मुख्यमंत्री hemant soren के द्वारा जहां राज्य की जनता को कई सौगात देने की तैयारी की गई है। जानकारी के मुताबिक नई दिल्ली स्थित नवनिर्मित झारखंड भवन का जहां उद्घाटन होगा, वहीं करीब दस हजार युवाओं को नियुक्ति पत्र भी सौंपा जाएगा। इसके अलावा राज्य सरकार विभिन्न योजनाओं के तहत लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण भी किया जाएगा। हजारीबाग में दोस्त के साथ बर्थडे मनाने गया था सकीबुल, दोस्त ने ही चाकू घोंपकर उतारा मौत के घाट। हजारीबाग के लोसिंघना थाना क्षेत्र में कोल घाटी झील के समीप चौदह वर्षीय सकीबुल अपने दोस्त के साथ बर्थडे मनाने गया था। बर्थडे मनाने के दौरान दोस्तों के बीच कहासुनी हो गई। इसी बीच एक दोस्त ने सकीबुल के पेट में चाकू घोंप दिया। घटना के बाद तत्काल उसे हजारीबाग शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल लाया गया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद बेहतर इलाज के लिए घायल सकीबुल को रांची रेफर कर दिया गया। हालांकि रास्ते में ही सकीबुल ने दम तोड़ दिया। मृतक किशोर सकीबुल के पिता अजहर अंसारी ने बताया है कि बर्थडे पार्टी मनाने के दौरान दोस्त के बीच विवाद हो गया। इसी क्रम में एक दोस्त ने सकीबुल को चाकू घोंप दिया, जिससे उसकी जान चली गई। घटना को लेकर हजारीबाग लोसिंघना थाना पुलिस कुछ कहने से परहेज कर रही है। घटना 22 दिसंबर की देर रात आठ बजे की है। लोसिंघना थाना के पुलिस ने बताया कि अब तक घटना के संबंध में कोई लिखित शिकायत नहीं जो है दी गई है। हालांकि पुलिस सकीबुल को चाकू मारने वाले आरोपी की तलाश कर रही है। पश्चिमी सिंहभूम में आईडी प्लांट करते वक्त विस्फोट, महिला नक्सली बुरी तरह से घायल, जांच में जुटी पुलिस। पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत सोनवा के बोयकेटा पंचायत के एक जंगल में आईडी प्लांट करने के दौरान विस्फोट हो गया। इस घटना में महिला नक्सली घायल हो गई है। यह देर रात की घटना है। हालांकि पुलिस ने अब तक इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं की है। पुलिस ने बस इस तरह की सूचना मिलने की बात कही है। पुलिस सूचना की सत्यता का पता लगा रही है। अभी ठंड से राहत नहीं, पाँच दिनों बाद मौसम होगा शुष्क, बढ़ रही है मरीजों की संख्या। झारखंड के कई हिस्सों में तापमान में गिरावट दर्ज की जा रही है। ज्यादातर जिलों में शीतलहरी चल रही है। राज्य में 19 दिसंबर से शीतलहर है। रांची के कांके का पारा तीन डिग्री तक पहुंच गया है। अभी आने वाले दिनों में मौसम से ज्यादा राहत नहीं मिलेगी। मौसम केंद्र के प्रभारी अभिषेक आनंद ने बताया कि पाँच से सात दिनों में मौसम शुष्क होगा। राजधानी रांची में अभी आंशिक बादल छाए रहेंगे। सुबह कोहरा होगा। हालांकि तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट दर्ज की जा सकती है। राजधानी का अधिकतम तापमान बाईस से तेईस डिग्री तक होगा। वहीं न्यूनतम तापमान दस डिग्री सेल्सियस के आसपास होने की संभावना है। वहीं क्रिसमस के दिन कोहरा होने की संभावना है। वहीं इधर राज्य में शीतलहर के बढ़ते मामलों को देखते हुए सतर्क रहने और ठंड से बचने की सलाह दी गई है। झारखंड में सभी स्कूल 26 दिसंबर से 31 दिसंबर 2023 तक बंद होंगे। माध्यमिक व उच्चतर माध्यमिक यानी कि मैट्रिक और इंटर की बोर्ड परीक्षा को ध्यान में रखते हुए संबंधित स्कूल जरूरत के अनुसार दसवीं से बारहवीं तक की कक्षाओं का संचालन होगा। इधर राज्य में बढ़ते ठंड की वजह से मरीजों की संख्या भी बढ़ रही है। रिम्स की क्रिटिकल केयर यूनिट में पैंतालीस में से बाईस ब्रेन स्ट्रोक के मरीज हैं। बुजुर्गों की संख्या इसमें अधिक है, इसलिए इस बढ़ते ठंड में बुजुर्गों और बच्चों पर खास ख्याल रखने की सलाह दी गई है। झारखंड में एक और बड़ा घोटाला, साठ फीसदी संस्थानों में फर्जी छात्रों को स्कॉलरशिप, विभिन्न योजनाओं में लोगों को मिलने वाले सरकारी लाभ का बेहतर वितरण सुनिश्चित करने के लिए भारत सरकार ने डीबीटी की पहल शुरू की है। लेकिन झारखंड में डीबीटी में बड़े पैमाने पर अनियमितता बरती गई है। भारत के नियंत्रक महालेख परीक्षा की रिपोर्ट में इसका खुलासा किया गया है। झारखंड के महालेखाकार ऑडिट अनूप जो है फ्रांसिंग डुंगडुंग ने रिपोर्ट की जानकारी देते हुए बताया है कि छात्रों को शिक्षा ग्रहण करने में सहयोग के लिए शुरू की गई छात्रवृत्ति योजना में जांचे गए जिलों के 60 प्रतिशत संस्थानों में फर्जी छात्रों को योजना का लाभ दिया गया। इसी प्रकार अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग छात्रवृत्ति योजना में भी ई कल्याण योजना सॉफ्टवेयर में कमी के कारण फर्जी लाभार्थियों को छात्रवृत्ति लाभ दिया गया है। मात्र यही नहीं, अयोग्य छात्रों को राशि दे दी गई है। कई जगहों पर छात्रवृत्ति से अधिक की राशि दे दी गई है। कक्षा से उत्तीर्ण हो चुके छात्रों को भी छात्रवृत्ति दे दी गई है। एक ही छात्र को अलग अलग योजनाओं से भुगतान किया गया है। नमूना के तौर पर छह जिलों रांची, चतरा, हजारीबाग, पूर्वी सिंहभूम, गोड्डा व पलामू की जांच की गई।
सिनेमाघर में हुई जमकर मारपीट, तीन लोग घायल, एक की आंख में भी आई चोट। होटिंग करने से रोका तो भड़के लड़के। धनबाद में फिल्म देखने के दौरान प्रभातम मॉल के इनॉक्स के दो नंबर स्क्रीन में जमकर मारपीट हुई। घटना कल रात साढ़े नौ बजे के आसपास की बताई जा रही है। प्रभास की फिल्म सल्लार सिनेमाघर में लगी थी। फिल्म को देखने के लिए लोगों की भीड़ थी। 10 से 12 की संख्या में कुछ लड़के भी फिल्म देखने पहुंचे थे। इनमें से जो कुछ आगे थे और कुछ लोगों की सीट दूसरी जगह थी। फिल्म देखने के दौरान उनमें से कुछ लोग होटिंग करने लगे। फिल्म देखने आए कुछ लोगों ने उन्हें रोका तो मारपीट शुरू हो गई। इन लोगों ने बाहर से भी कुछ लोगों को फोन करके बुलाया और मारपीट होने लगा। इस मारपीट में तीन लोगों के घायल होने की सूचना है। कम्युनिटी जो है हेल्पिंग हैंड्स टीम के संस्थापक सह केंद्रीय अध्यक्ष गौतम कुमार मंडल, आकाश कुमार मंडल एवं जो अन्य ने मामले को शांत कराया। उन्होंने कहा कि हम 10 बजे के शो के लिए इंतजार कर रहे थे, जब हमें पता चला कि अंदर मारपीट हो रही है तो हम दौड़कर आए और मामले को शांत कराने की कोशिश की। इस पूरे मामले की सूचना पुलिस को दी गई है। हालांकि अब तक सिनेमा हॉल की तरफ से कोई एफआईआर दर्ज नहीं की गई है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले फाइनली जो है न्यू ईयर का गिवअवे था उसका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस शुरू कर दिया गया है, जिसमें आप पार्टिसिपेट होकर इक्यावन हजार रुपए तक कैश जीत सकते हैं। इसमें से जो फर्स्ट लकी विनर बनेंगे उनको बीस हजार का कैश रिवॉर्ड दिया जाएगा, जो सेकेंड लकी विनर बनेंगे उनको दस हजार का कैश रिवॉर्ड दिया जाएगा और जो थर्ड लकी विनर बनेंगे उनको पांच हजार का कैश रिवॉर्ड दिया जाएगा। इसके अलावा भी किन्हीं बत्तीस लकी विनर को पांच पांच सौ रुपए का कैश रिवॉर्ड दिया जाएगा। ये गिव अवे फेसबुक पे चलाया जा रहा है और इससे पहले हम लोगों ने दीपावली में यूट्यूब पे एक लाख दस हजार का गिव अवे चलाया था। उसमें अगर आप पार्टिसिपेट नहीं हो पाए थे तो आप इस गिव अवे में पार्टिसिपेट होकर कैश जीत सकते हैं। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जहां से आप क्लिक करके देख सकते हैं कि कैसे आप इसमें पार्टिसिपेट हो सकते हैं। और इसका रिजल्ट का जो अनाउंसमेंट है वो 14 जनवरी 2024 को किया जाएगा। तो आप लोग जल्दी जल्दी रजिस्ट्रेशन करें और जो कैश जीतने के लिए तैयार हो जाएं। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने खबरों की ओर। आप लोग रजिस्ट्रेशन करें। धन्यवाद। ट्रैफिक पुलिस ने चलाया ड्रिंक एंड ड्राइव चेकिंग अभियान। राजधानी रांची के ट्रैफिक पुलिस ने शुक्रवार देर रात ड्रिंक एंड ड्राइव चेकिंग अभियान चलाया। इस दौरान ट्रैफिक पुलिस की ओर से सुजाता चौक, बिरसा चौक, सर्कुलर रोड, लालपुर चौक और रातू रोड के न्यू मार्केट चौक पर चले अभियान में चौदह से अधिक वाहन चालक शराब के नशे में पकड़ में आए। इनमें दो पहिया और चार पहिया वाहन शामिल थे। ट्रैफिक एसपी कुमार गौरव के निर्देश पर तीन घंटे से अधिक समय तक अभियान चलाया गया। इस दौरान उक्त मार्ग से होकर गुजरने वाले वाहनों के चालक और सवार की ब्रेथ एनालाइजर मशीन से जांच की गई। एसपी ने शराब पीकर दो पहिया और चार पहिया वाहन नहीं चलाने का आह्वान शहरवासियों से किया है। एसपी ने कहा है कि नशे की स्थिति में गाड़ी चलाने से हादसे होते हैं और कई परिवार इस वजह से आहत होते हैं। उन्होंने सभी वाहन चालकों से अपील की है कि शराब पीकर वाहन नहीं चलाएं। शराब पीकर वाहन चलाते पकड़े जाने पर ट्रैफिक पुलिस वाहन जब्त करते हुए न्यायालय में अभियोजन समर्पित करेगी।
गला रेत कर आंख फोड़ दी। जामताड़ा में युवक का बेरहमी से कत्ल। फतेहपुर थाना क्षेत्र के आसन बेड़िया पंचायत के पथराबाद गांव में एक व्यक्ति की निर्मम हत्या कर दी गई है। शनिवार की सुबह पुलिस ने शव बरामद किया है। शव पथराबाद के एक खेत में पड़ा मिला। थाना प्रभारी आलोक कुमार पुलिस बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और शव को कब्जे में लिया। शव की पहचान नहीं हुई है। पुलिस ने बताया है कि युवक की हत्या कर शव यहाँ फेंका गया है। गले पर धारदार हथियार से वार किया गया है। एक आंख भी जो है फोड़ दी गई है। शव के मिलने के बाद इलाके में सनसनी है। हत्या की वजह सामने नहीं आई है। पुलिस हर एंगल से जांच कर रही है। हेलो, मैं सांसद, ट्रेन में कंफर्म सीट चाहिए, सामने आया ठगों का नया पैंतरा। पावर का धौंस दिखाकर अक्सर लोग बड़े से बड़ा काम चुटकियों में निकाल लेते हैं। ऐसा ही एक मामला आया है रांची रेल मंडल से, जहां एक बुजुर्ग व्यक्ति खुद को सांसद बताकर अक्सर टिकट बुक करवा लिया करता था। हालांकि शुक्रवार को उसे पकड़ लिया गया है। बताया जा रहा है कि जब भी उसे टिकट की जरूरत होती थी वह फोन कर कहता था कि हेलो, मैं पुरुलिया का सांसद बोल रहा हूं, मुझे मेरे पीएनआर नंबर का हेडक्वार्टर कोटे से कंफर्म बर्थ चाहिए। ऐसा करने पर कई बार उसे टिकट भी मिल जाता था। कई बार ऐसे ही कई फर्जी जो है फोन कॉल रांची रेल मंडल वाणिज्य विभाग के अधिकारियों के पास आने लगे, तब उन्हें शक हुआ। शक के आधार पर सांसद के पीए को कॉल किया गया, जिसके बाद पता चला कि जिस नंबर से सांसद बनकर फोन किया गया वह नंबर सांसद का नहीं है। इसके बाद रेलवे ने उसे तलाशना शुरू किया। शुक्रवार को रांची रेल मंडल ने जो है बुलाकर पकड़ लिया। आरपीएफ ने जगन्नाथपुर थाने में उस पर केस दर्ज कराया है। फर्जी सांसद की पहचान साठ साल की नवानी मुखर्जी के रूप में हुई है। वह पुरुलिया जिले के झालदा खटजूरी का निवासी है। पुलिस की पूछताछ में उसने बताया है कि वह लंबे समय से सांसद का हवाला देकर ट्रेनों में बर्थ कंफर्म कराता था। कैसे हारेगा कोरोना? जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए रिम्स को नहीं भेजे जा रहे हैं सैंपल। कोरोना पूरे देश में धीरे धीरे पांव पसारता जा रहा है। झारखंड में भी दो कोरोना के मरीज मिले हैं जो जमशेदपुर के टीएमएच में भर्ती हैं। दोनों मरीजों का वेरिएंट जेएन वन है या नहीं, यह पता लगाने में समय लग सकता है, क्योंकि वेरिएंट का पता लगाने के लिए मरीजों के सैंपल की जीनोम सीक्वेंसिंग की जाती है। रिम्स में जीनोम सीक्वेंसिंग की मशीन तो लगाई गई है, लेकिन इसकी जांच काफ़ी महंगी है। जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए एक साथ चालीस सैंपल की जरूरत पड़ती है, लेकिन रिम्स के पास एक भी सैंपल नहीं है। बता दें कि एनएचएम झारखंड के अभियान निदेशक आलोक त्रिवेदी ने सभी जो है मरीजों के सैंपल की जीनोम सीक्वेंसिंग कराने को कहा है ताकि वेरिएंट का पता चल सके। इसके लिए उन्होंने सभी जिलों को पॉजिटिव सैंपल रिम्स के department of genomics and genetics भेजने को कहा है। कोरोना के बढ़ते केस को देखते हुए स्वास्थ्य मंत्रालय ने पूरे देश को अलर्ट कर दिया है। आलोक त्रिवेदी ने सभी जिलों को एडवाइजरी जारी करते हुए अलर्ट कर दिया है। लेकिन बीते तीन माह में राज्य में हुई जांच और मरीजों की संख्या का विश्लेषण करें तो पता चलता है कि मरीज बढ़ रहे हैं, लेकिन जांच घट रही है।
पंचायत समिति सदस्य के पति की दुकान से अपराधियों ने पहले खरीदा पेट्रोल, फिर गोलियों से कर दिया छलनी। विरोध में एनएच तेईस जाम। गुमला जिले के भरनो थाना क्षेत्र स्थित सुपावन गांव में पूर्व पंचायत समिति सदस्य के पति की गोली मारकर हत्या कर दी गई। घटना शुक्रवार देर शाम की बताई जा रही है। मृतक की पहचान विजय उरांव के रूप में की गई है। घटना के बाद से इलाके में दहशत का माहौल है। घटना के बाद इसके विरोध में स्थानीय ग्रामीणों ने आज सुबह एनएच तेईस जाम कर दिया। सड़क के दोनों तरफ वाहनों की लंबी कतार लग गई। आक्रोशित ग्रामीण हत्यारे की गिरफ्तारी की मांग कर रहे हैं। मिली जानकारी के अनुसार अपाची बाइक पर सवार दो अपराधी विजय की दुकान पर आए और उससे पेट्रोल, चॉकलेट, गुटखा खरीदा। इसके बाद पेचकस मांगा। इस दौरान अपराधियों ने पीछे से विजय उरांव की पीठ में गोली मार दी, जिससे मौके पर ही उसकी मौत हो गई। वही घटना को अंजाम देने के बाद बाइक सवार अपराधी मौके से फरार हो गए। घटना की सूचना पर भरनो थाना प्रभारी कृष्णा कुमार तिवारी दलबल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और मामले की छानबीन की। बाद में एसडीपीओ मनीष चंद्र लाल भी मौके पर पहुंचे। इस संबंध में गुमला के एसपी जो है हरविंदर सिंह ने बताया है कि बाइक सवार दो अपराधी मुंह ढककर पूर्व पंचायत समिति सदस्य की दुकान पहुंचे थे। दुकान पहुंचते ही पेट्रोल लिया। इसके बाद कुछ अन्य सामान भी खरीदे। अंत में बाइक खराब होने के नाम पर पेचकस की मांग की। विजय उरांव अपने बेटे से पेचकस लाने को कहा। इसी क्रम में अपराधियों ने पीछे से गोली मार दी। अपराधियों के बारे में कुछ जानकारी मिली है, हालांकि उसकी पहचान नहीं हो सकी है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। तीन साल से एक ही जिले में तैनात अधिकारी हटेंगे, गृह जिले में भी नहीं मिलेगी पोस्टिंग। 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने राज्य के मुख्य सचिव और मुख्य निर्वाचन अधिकारी को लेटर लिखा है, जिसमें कहा गया है कि चुनाव में शामिल कोई भी पदाधिकारी अपने गृह जिले में तैनात नहीं रहेंगे। साथ ही जो अधिकारी पिछले तीन साल से एक ही जिले में तैनात है उनको भी ट्रांसफर किया जाएगा। जो अफसर 30 जून 2024 तक किसी जिले में तीन साल पूरा कर लेंगे उनको भी हटाने का आदेश है। आयोग के आदेश के अनुसार 31 जनवरी 2024 तक सभी तबादला कर इसकी सूचना देनी है। आयोग के इन आदेशों के दायरे में किसी भी जिले में तैनात ADM, SDM, deputy collector, joint collector, तहसीलदार और ब्लॉक डेवलपमेंट अफसर रैंक के अधिकारी आएंगे। साथ ही इस रैंक के पदाधिकारियों के समकक्ष कोई भी कर्मी जो चुनाव ड्यूटी में लगाए जाएंगे उन पर भी यह आदेश लागू होगा। नगर निगम और विकास प्राधिकरणों के पदाधिकारियों पर भी यह आदेश लागू होगा। पुलिस विभाग के एडीजी, आईजी, डीआईजी रैंक के अधिकारी भी इसके दायरे में आएंगे। इसके साथ ही आर्म्स पुलिस के commandant, SSP, SP, additional SP, SDPO, DSP, थाना प्रभारी, inspector, sub inspector, sergeant major व उसके समकक्ष रैंक के पुलिस पदाधिकारी जो सुरक्षा संबंधित ड्यूटी या बलों की प्रतिनियुक्ति का काम देखते हैं वो भी इसके दायरे में आएंगे। बोकारो के सीसीएल गोविंदपुर परियोजना में चोरों ने सुरक्षा गार्ड्स के साथ मारपीट कर बनाया बंधक। सीसीएल कथारा एरिया अंतर्गत गोविंदपुर परियोजना में शुक्रवार की रात लगभग 10 की संख्या में चोरों ने धावा बोल दिया और तीन सुरक्षा गार्ड्स के साथ मारपीट कर उन्हें पीओ कार्यालय में बंधक बना दिया। बाद में गार्ड्स की सूचना पर कथारा एरिया से एरिया सिक्योरिटी दस्ता और स्थानीय थाना के पुलिस के आने पर सभी चोर बिना चोरी की घटना को अंजाम दिए ही भाग गए।
जांग पर टेप से नशा चिपकाकर तस्करी, खन्ना में पकड़ा गया झारखंड का तस्कर, दो किलो अफीम बरामद हुई। नशा तस्कर आए दिन तरीके बदलकर नशा सप्लाई करने की योजना बनाते हैं, लेकिन पुलिस से बच नहीं रहे हैं। ऐसा ही मामला खन्ना में सामने आया है। यहाँ झारखंड का एक तस्कर अपने जांग पर अफीम बांध कर ला रहा था, जिसे नाके पर दबोच लिया गया। आरोपी की पहचान झारखंड के जिला चतरा के गांवा बंधु के रहने वाले रंजीत कुमार साहू के तौर पर हुई है। उसके कब्जे से दो किलो अफीम बरामद की गई है। पुलिस के मुताबिक सब इंस्पेक्टर सुखबीर सिंह की टीम ने दोराहा में नाकाबंदी की थी। इसी बीच एक यात्री बस से रंजीत कुमार उतरा और पुलिस को देख पीछे की तरफ मुड़ने लगा। उसको घबराया हुआ देख पुलिस ने शक के आधार पर उसे रोका। रंजीत कुमार ने सर्दी के चलते मोटे कपड़े पहने थे। जब पुलिस ने तलाशी ली तो ऐसा लगा कि जैसे जांग पर कोई चीज है। पुलिस ने कपड़े उतरवाए तो देखा कि दोनों जांग पर लिफाफे में लपेटकर अफीम बांधी थी, ऊपर से टेप लगाई थी। लेवी उगाही में अहम भूमिका निभाने वाले पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप का खासम खास सोनू पंडित से एनआईए पूछताछ कर रही है। एनआईए ने जो है रमन कुमार सोनू उर्फ सोनू पंडित को रिमांड पर लिया है। बिहार के पटना स्थित धनरुआ निवासी रमन कुमार सोनू को एनआईए ने 15 दिसंबर को गिरफ्तार किया था। रमन कुमार सोनू आतंकी गतिविधियों के साथ साथ हिंसक गतिविधियों में शामिल रहा है। आरोपित एनआईए की रांची स्थित शाखा में दर्ज कांड संख्या आरसी चार दो हज़ार तेईस मामले में गिरफ्तार किया गया था। यह प्राथमिकी 11 अक्टूबर को दर्ज किया गया था। इसमें पीएलएफआई पर लेवी रंगदारी से आर्थिक और आतंकी गतिविधियों को संचालित करने का आरोप लगा था।
तो ये थी आज की झारखंड की टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह से झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। धन्यवाद।